आज के कोरणा आपडेट देविच वापस मैं तौड़े नाल साजा कर रही हैं जिले दे जड़े ताजा आकड़े ने जड़े कोरणा देजा समझ देथ हैंगे जिवें की हुन तक जड़े सांपल लिते गयने वो एक लाख पचतर हजार आठ सो पचतर ने उना दे विच्छों नेगिटिव सांपल लाएं देगिंती एक लाख अठाथ हजार तीन सो निनानवे हैं 168 399 इना दे विच्छों हुन तक रिपोर्ट जड़े पेंडिंग हैंगी वो 1608 दी हैंगी ते टोटल पॉजिटिव जो हुन तक आसी कह रहे ने कि पिछले 5 तो जट्सो करणा चालू हुएगा हुन तक आ चुके हैंगे वो 4881 हैंगे तोटल नवे पॉस्टिव केसां दे गिंती आज 109 हैगी 105 डिस्चार्ज होके वापस आज हूम आइसलेशन ते और L1-L2 फिसलीटी तो डिस्चार्ज होके वापस अपने खरां दे विच इनाक्टिव दे विच कंसिड़ा किते गए ने तोटल रिकवर्ड पेशन्स दे गिंती हिसी करके 5301 हो जान दी हैगी ते एक्टिव केसेज दे गिंती जिरे दे विच्चे 900 तैती हैगी तोटल डेथ जड़ी हैंगे कुरोना नो लेके वो दोस्तो सत्ता ही हो चुकी हैंगी जिना दे विच्चों आज एक डेथ हुई हैगी जो काफी जादा वरिसम भी हैगी एक मुकारी पिंडितों श्री आनपुर साब तों सत्तर साल ते मेल जिड़ी हैंगे जिना नो दस एपरन नो टेस्ट किता गया सीगा SDH आनपुर साब दे विच ओ गुर्देव हॉस्पिटल नो कुर्वेदी दे विच नादी देथ हुई हैगी तो ए आकना दस्दे हैगा कि हुन तक जिवी कह सकीए कि साड़े कॉल किस तरीके नाल केसे दी लगातार इजाफा हो रहे हैगा तो नाल ही जिड़े डेथ दे रेट हैगा उस दे विच भी इजाफा लगातार हो रहे हैगा रोपड जैसे सबडिविजन दी गल करें तो साड़े कोल आज दे केसे दे विच रोपड दे विच हो जिवें कि हुन तक केसे वकरे वकरे आए ने वो ती केसे हैंगे जो रोपड तो संबंदित ने चपंजा करेबन 25 केसे हैंगे जड़े 56 केसे जड़े ने वो रोपड तो संबंदित ने तो सब तो जादा केसे करके रोपड सब्डिविजन तो साड़े कोल आ रहे हैंगे शेरी खेतर दे विच भी सबसे ज़्यादा आ रहे हैंगे सताई केसे नंगल तो हैंगे श्री आनपर साब तो साठेक्रवल बी केसेज जड़े पॉस्ट पाए गयने तरही श्री चंकार साब तो छे केसेज ने जड़े पॉस्ट आज पाए गयने तोतल एक सो नौ दी एक गिंती से तेनाली जेकर गल करां कि जड़े L1, L2 देविच हो सीगे ते L1 देविच एक सो दो जड़े कुरोना तेनाल पेशेंट्स ने वो अपना इलाज ले रहे ने L2 देविच त्रेट ने L3 देविच जड़े सीरियस थे क्रोनिक पेशेंट्स ने जेकर गल करें पॉस्टिविटी दी तो पॉस्टिविटी दी रेट लगातार बद रही है कि जेकर क्यूमिलेटिव पॉस्टिविटी रेट देखिए तो 2% से वदके ये 3.67 हो चुक्या हैगा जो काफी जादा चिंदा जनक है इस करके ऐसी बार-बार प्रशासन वलू अपील कर रहे ने कि तुसी समाजिक दूरी दा ध्यान रखो तुसी मास दी वर्तो दा ध्यान रखो क्योंकि एही एक तरीका हैगा कोरोना तो बचन दा ते नहीं वाक्सिनेशन प्रोग्राम दे विच अपना योगदान पाओ जेकर तुसी 45 साल तो उपर हो तो तुसी ये वाक्सिन जरूर ल कि क्यों ना सी जाके कुछ इस तरह दा करिये कि पैनिक हो जाए लोगां दे विच लोगा दे मंदे विच वाक्सिन लेके कोई शक पैदा हो जाए लेकिन मैं तौनों ये दसना चांद दिया कि तौड़े जिले दिट्टी कमिश्न होन दे नाते में वाक्सिन खुद लगा च कि आज मैं आपके सामने बिल्कूल भली चंगी है कोई इसका साइड एफेक्स नहीं है इन फाक मेरे परवार्द जेड़ी भी इलिजिबल व्यक्ति से गे जेड़ी इलिजिबल मेंबर से गे मैं सारे नों लगवा चुकी है और जिले दे काफी जादा सरकारी दफ्तरां दे विच्छे फ्रंट लाइन वरकर्स दे वजो काम कर रहे हुए करमचारी ते ओफेसर साइबाना ने भी एज डोज लिती है कि उन्हानों दे विच्छों किसी नूँ भी रोपर्ज ले दे सम्मंदित किसी भी व्यक्ति नूँ आज तक कोई भी एडवर्स केस नहीं हुआ है जो एक यहां जा सके कि वाक्सीन दे कारण करके उन्हानों इस दा सामना करना पर या इस करके जेड़ी भी तोड़े सामने कोई भी इससरा दे रूमर्स तोड़े दासरे ने तुसी नानों नर्जंदास करो क्योंकि ए बहुत ही ज़्यादा जरूरी है कि सच्छी ते सटीक जनकारी तोड़े पॉल पहुचे ए जनकारी एही हैगी कि जिले दे सारे सरकारी होस्पिटलां देविच कम्योंटी हेल्स इंटर आ देविच प्राइवीट प्रैमरी हेल्स इंटर आ देविच ए वाक्सीन 45 साल से उपर वाले किसी भी व्यक्तिनों मुहत लगाई जारी ते नाली प्राइविट देविच धाई सुर पे देचाश तो तुसी ए लगवा सागी जहांबे चार प्राइविट होस्पिलां देविच ए लग रही हैगी लेकिन मैं तौनू एक गोल्डन ऑपरचुनिटी है उन सारे लोगां दे वास्ते जो कुरूना देनाल प्रभाव ते नाली किवे अपने परवार दे चेड़े लिजबिल मेंबर्स ने उन्हानू वैक्सीन दी डूस लगवा चुके हैंगे कि नहीं लगवा चुके हैंगे इस करके मैं आप सब नू दुबारा बेहनती करना चावांगे क्योंकि आसी वेकरे ने कि पिंडा दे विचे कुछ सरपंचा सरपंचा साहिवाना ने एक कुछ कदम चक्किया हैगा कि उन्हाने अपनी पिंडा नू वैक्सीन लगान वास्ते होते कैंप वगवाना रखाए ने ऐसी तरीके नाल फूर असेसेशेशन वगवारा दे नाल भी गलबात कर रहे ने जेकर तोड़े कोई असेसेशे लेकिन बशर्ते उत्ते सो गटोगट इलिजिबल मेंबर्स मोन जेड़े वैक्सीन लगान वास्ते हैं ताकि साड़े जड़े वैक्सीन लगान वाली टीम हैंगे उना भी उनके टाइंदा भी ऑप्तिमल यूटलाइजेशन हो सके असे इसी कारण जिले दे विच्छे काफी भाड़ी मात्रा दे विच्छ ए मुबाइल टीमा दा भी प्रियोग कर रहे ने इथे ऐसी क्याम भी लगा रहे ने ताकि लोगानू सीधे हॉस्पिटल ना आना पे जेकर तुसी हॉस्पिटल भी आना चांदे हो उस दे वास्ते भी पूरे तरीके तो पूरे एप्रपेट बेवियर नाल तुसी उठे बिठाया जावेगा तो रिडिटरेशन होएगी ते आधे गंटे तुसी उठे अब्जविशन दे विच एस पर एस पी रखे जाएगा कि जेकर कोई अगर वैक्सिनेशन दे कोई प्रभाव होंदा हैगा ये देखन वास्ते ते आज तक मैं कहा सकते हैं कि रूपर जिले देविच इन्हें लोगा ने वैक्सिन लगवाई हैगी लेकिन उन तक एक भी व्यक्ति इदादा नहीं निकलिया हैगा जिते ये वैक्सिन दब कोई बुरा प्रभावा पया हो ते इस करके साबित करदा हैगा जिड़े ऐसे लोग ने जो बार बा परिवार देविच्छों कोई भी वैक्ति 45 साल से उपर है ये वैक्सिन ज़रूर लगवाए इस देविच्छों इस ततर कोई प्रभाव नहींगा कि जेका तौन कोई डाबिटी या कोई हार्टी समस्या या किसी होड़ तरहादी कोई करोनिक प्रब्लम है इसका इससे कोई जाने कि मैं लगवा चुके हैं जी तुसी भी लगवाओ तो आज मैं एक आपके जड़े सचे नागरे खोंड देना आते मैं तौनू एक अपील करना चाहांगे कि तुसी भी अपना फर्ज निभाओ प्योंकि जद तुसी ये वैक्सिन लगवाओंगे तो मैं एक ट्लेर कर हो सकता हैगा लेकिन मैं एक बहुत जादा जरूरी चीज तौनू देसना चाहते हैं कि एक चीज तौनू इंशोर कर दी है कि एक केस सीरियस नहीं होएगा तौनू होस्पिटिलाइजेशन दी जरूरत नहीं पहेगी तोड़े परवार देविच जो किसी नों भी जेकर उनना दे वास्ते ये बड़े ही माइड सिम्टम के साथ निकल जाना है क्योंकि एक तौड़े कॉल तौड़े शरीद विच अंटि जो नहीं होएगा एचीज इस चीज वास्ते है कि जेकर इन निकल जाना है क्योंकि सानू पता नहीं चल रहा कि केडी अंडेलाइंग कंडिशन हेल्फ कंडिशन्स व्यक्तिती हों दी हैगी कई बार सामने तो दिख रहे हैं भला चंगा व्यक्ति भी इस कुरोना दे चपेट दे विच आके कहीं हास्पिला दे विच लंवे समय तक ट्रीटमेंट लें दे रहे हैं या फिर बाद विच अनफोर्चनेट लिए देथ हो जान दे एगी इस तरह दे केसिस तो बचन दे वास्ते ही असी बार-बार तौनों कह रहे हैं क्योंकि तोड़ी जिंदगी तोड़ी लाइफ तोड़ी परवार दे लाइफ तोड़ी बच वाक्सिन लगवाई आपके आसपास जितने भी व्यक्ति अगर फॉर्ट फाइवन अबाब हैं जिन्होंने वाक्सिन अवे तक नहीं लगवाई है उन्हानों तुसी प्रेड़िट करो उन्हानों मोटिवेट करो ताकि सच्ची ते सटीक जानकारी उन्हानों मिले तो यह ज लगान तो वंचित रहे रख्या रहे हैगा तो यह सरासर उन व्यक्तियान ति जिन्हाने ए शिरार्त मेसज्ज पास्वन कर रहे ने उन्हादी उपर इन्हादी जिम्मेवारी हुएगी क्योंकि आसी किसी भी जिंदगी दिना खिलवाण नहीं कर सकते तो मैं तौन एक अगर आप अपने परवार्द ना शेयर कर सकते हैंगे, उसी रूप दे विच में तौनू ए बेंती करना चाहन दिया, ए रिक्वेस्ट करना चाहन दिया, कि तुसी अपनी परवार्द जिंदीगी दना खिलवार ना करो, जिका तुसी अलिजबिल हो, जरूर वैक्सीन लगो, और यह वैक्सीन सारे सरकारी सेंटरां दे विच्छे मुफ्त लगाए जा रही है कि तौनू कोई इसमें दिकत परशानी नहीं आएगी, तो अड़ा सारा वैक्सीनेशन दे काम, जिकर तुसी पहले करा के आन दे हो, तो बहुती वदिया, जिकर नहीं भी करा के आन दे हो, तो तुसी सिरफ अपना इक कोई पहचान पत्र लेकर आना है का, और तुसी सेंटर पर जाके उथे दो-चार मिन दे विच्छी तो आड़ा रिस्ट्रेशन हो जाना है, वैक्सीन लग जाना है, तो वैक्सीन लग जानतो बाद आदे गंटे तौनू उथे अब्जरविशन दे विच्छी बस बिठा के रखना है, ताकि यह देख सके कि तानू कोई दिपकत परशानी तो नहीं हो रही है, तो आज देटा में बेख रही हैं, तो कुछ पेंडू खेतरां दे विच्छ वैक्सीन दे प्रोग्राम दे विच्छ बदिया आसानू फुटफॉल में लिया जरूर एक चीज रहा है कि तो आदे नाल शेर करने पासे, जैसे अकने पास आक्तिव माइक्रो कंटेंमेंट जोन साड़े को दशमेश ने कर रोपड, ते जानी ज्याल सिंह ना अगर रोपड दे विच्छ हैंगे, ते एक बजरूट पिंद दे विच्छ श्रियानकुर आक्टिव कंटेंमेंट जोन बढ़वा, ते चहर मचारा, ते मुझवाल और मुझवाल बस्ती जड़ी अर्बन हैगी, वो अभी आक्टिव कंटेंमेंट जोन दे विचे चल रही है, इस दान दी साम्पलिंग चल रही है कि जिकत तुसी इस एरिया दे वसनीक नो मेरी तो बिंती हैगी, कि प्लीज साम्पलिंग जरूर करवान, क्योंकि तोड़े साम्पलिंग करवान, तो यह सानु खायदा होएगा, कि यह अदेफाय कर पावांगे, कि कोई एस्म्टमाटिक कोई पेशेंट हो नहीं है, हो सक्दा हैगा कि आज पास कोई कोई पेशेंट हो, लेक कि अदेफाय करा सकते हैं, कि कोई कोई पेशेंट तो थोड़े आसपास देविचे ना हुए, ते नाल ही, मैं एक होर भी रिक्वेस्ट करना चाहाँगी, मैं किसी दा देख रही हैं, कि CCTV कैमरा, कोरोन इसलेशन वाट्स देविचे, जरूर बहार दे तरह तोसी जरूर करते किसी के प्राइवसी देविचे थोड़ा सासी सजग रहनते हैं, लेकिन उन्हादी हर घंटे देविचे उन्हादी सारी मॉन्टी हुंदी रहनते हैं, कि जे कर कोई शिकायक हैं, जे कर कोई कंपेन हैं, तो जरूर सानो dc.rpr.panjab.gov.in पे शेयर करिए, ताकि एसी अपने सि लेकिन उस टाइम तक मेरी एक दो गला ध्यान देविचे रखें, मास जरूर पाईए, टे नाल, वाक्सीन जरूर लगवाए, जे कर तुसी 45 साल से उपर हो, उस टाइम तक सजग रहिए, बचे रहिए, मास लगाते रहिए, सच्रकान.